हलो गाइज, आज की वीडियो होने वाली है शिन लीड के बारे में, क्या होती है शिन और कैसे बोलर्स को हेल्प करती है बोल तेज डालने में, जानेंगे इस वीडियो में, अधर आप इस चैनल पर नए हैं, चैनल को सस्क्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाएं, ऐसी बार इंट्रिस्टिंग वीडियो देखने से लिए, चैनल ये शुरू करते हैं जहां से बोलर जम्प लेता है, और जब बोलर का बैक फूट लैंड हो जाता है, इसके बीच के टाइम को शिन लीड कहते हैं शिन का मतलब होता है लेक के सामने वाला हिस्सा, नी से नीचे वाला और लीड का मतलब होता है आगे तो मतलब बोलर की जम्प के टाइम, जिससे हैंग टाइम भी कहते हैं, शिन लीड होनी चाहिए और जब बोलर का बैक फूट लैंड हो, तभी उसकी शिन जो है वो लीड करनी चाहिए, यानि आगे होनी चाहिए अपर बोडी से इसे ही शिन लीड कहते हैं हमने पिछली वीडियो में देखा था कि अब बॉडी के हर पार्ट के यूज होने की एक टाइमिंग होती है शिन लीड बोलर को हेल्प करती है एक करेक्ट काइनेटिक चेंज सिक्वेंस से बोलिंग एक्शन को स्टार्ट करने के लिए आपने फास्ट बोलर्स की रिस्क को स्नैप होते वे देखा होगा इस स्नैप बोलिंग आम की डिले की वज़े से उठा है और आम डिले भी शिन लीड का ही रिजल्ट है अब अगर शिन लीड ना हो तो क्या होगा पहला, शिनलीड के ना होने से काइनेटिक चेन का सीक्वेंस बिगड़ जाता है और बोडी के हर पार्ट से मैक्सिमम एफर्ट नहीं लग पाता दूसरा, शिनलीड के ना होने से बोलर की अपर बोडी सेंटर और मास से आगे लेंड हो जाती है जिसकी वज़े से बोलर की फ्रेंट नी बेंड हो जाती है बेंड नी शिन लीड के ना होने से ही एक रिजल्ट है तो इस वीडियो में इतना ही आप सबको एक पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाएं ऐसी और इंट्रस्टिंग वीडियो देखने के लिए